देखिए अब हम while loop पढ़ रहे हैं, while loop और fall loop दोनों के दोनों आपके looping करने के लिए काम में आते हैं, that means जब हमें repetitive task कोई करना होता है, तब हम loops का इस्तमाल करते हैं, तो सबसे पहले हम while loop का syntax देखते हैं, यहाँ पर आप शुरुआत ऐसे करते हैं कि while, उसके बाद आपका bracket में यहाँ पर आती है condition, ध्यान रखिए कि इसके बाद semicolon नहीं लिखना, then braces, यहाँ पर आपने जो भी code execute करा रहा है तो आप वो लिखते हैं, और इसके बाद यहाँ प for example, मैं आपको यहाँ पर लिखके बताता हूं कि while, हम यहाँ पर लिखते हैं, i is less than 10 और इसके बाद आप यहाँ पर जो भी आपने code execute कराना वो करा सकते हैं, i++, ठीक है, यहाँ पर हम increment counter use कर रहे हैं, यह हमारी है, यह क्या है, condition, यह condition है, तो इस braces के अंदर हम तभी entry लेंग ठीक है, जब condition true होगी, तभी हम इन braces के अंदर entry लेंगे, और यह look तब तक चलेगा, जब तक यह condition true रहेगी, ठीक है, जैसी यह condition false होगी, इसके बाद जो भी lines होगी, वो वाली execute होगी, तो वही example, some of first 10 natural numbers हम निकालते हैं, using while loop, इसमें हम क्या करते हैं, int i is equal to, हमने 1 से initialize कर या, इसके बाद हम यहाँ पर while loop लगाते हैं, while i is less than equal to 10, यह हमारी condition होगी, 10 तक करना है, sum is equal to sum plus i, और इसके बाद हमने क्या कराना है, i++, ठीक है, और यहाँ पर close, और उसके बाद finally loop जब खतम हो जाएगा, उसके बाद हमने क्या कराना है, printf percentile d, यहाँ पर हमने sum को print करान है, तो यह इस तरह से हमारा while loop का true, हमने यहाँ पर sum of first and natural numbers है, वो निकाल लिया, इसको हम चला के देखते हैं, सबसे पहले i की value यहाँ पर 1 थी, हमने यहाँ पर 1 कर लिया, condition आपकी true हुई, sum को हम यहाँ पर initialize कर देते हैं, किस से, मैंने उपर लिखना बूल के, sum is equal to 0 से हम उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो, क्योंकि condition 2 थी, sum is equal to sum plus i, that means i की value कितनी थी, 1 थी, तो sum की जो नई value हो गई, वो कितनी हो गई, 1, और उसके बाद हमने क्या क्या, i plus plus, that means i की value हमने increment कर दी 2 से, 2 is less than 10, that means condition true हुई, that means फिर से entry लेगा, आप क्या होगा, sum की value थी 1, और plus i i की value थी 2, that means 1 plus 2, नए sum की value क्या हो गई, 3, तो यह नए sum की value हो गई, इसके बाद i plus plus कर देगा, that means i की value अब हो जाएगी 3, 3 हो जाएगी, 3 is less than equal to 10, that means sum की value है 3, 3 plus 3, which is equal to how much, 6, तो 6 value हो जाएगी नए sum की, उसके बाद i plus plus, i की value हो जाएगी 4, तो इस तरह से loop चलता रहेग और finally जब आपका terminate कब होगा, जब i की value 11 हो जाएगी, यह condition यहाँ पर false हो जाएगी, और उसके बाद हम यहाँ पर सीधे यहाँ पर आ जाएगे, printf sum, sum आपका print हो जाएगा, हमें final answer मिल जाएगा, तो इस तरह से while loop चलता है, ठीक है, आईए इसकी उपर कुछ programs देखते हैं झाल जाएगा हो जाएगे